हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? I hope आप सभी ठीक होंगे और हम भी ठीक हैं। मैं जो है कुछ दिन पहले गांव गई थी। हमारे गांव में महड़ गांव में बनियात चल रही थी, तो हम वहां पे बनियात में गए थे। मा, देवी माता का बनियात हो रही, तो मैं आपने नहीं देखा है तो मैंने video जो है अपने चैनल पे शेयर की हुई है, ब्लॉग जो मैं बनाए हैं, तो आप देख सकते हैं किस तरह से जो है माता का बनियात होता है। तो बाहर जो है ना blogging करना आसान होता है क्योंकि बाहर हमारे पास कोई काम नहीं होता है। बस हम जहाँ भी जाते हैं, चाहे कहीं भी हो, घूमने हो या कहीं भी, तो हम हमारे पास बस कैमरा या फ़ोन होता है और हम जो है रिकॉर्डिंग करना शुरू कर लेते हैं। लेकिन घर में बहुत सारे काम होते हैं। घर में blogging करना या जैसे खाना बनाना उसको कैप्चर करना या कुछ अपना जो मोमेंट या कुछ काम कर रहे हैं हम उसको कैप्चर करना बहुत कठिन होता है। घर में बहुत सारे काम होते हैं, तो मैं कोशिश कर रही हूँ कि घर में भी थोड़ा सा blogging स्टार्ट किया जाए। अभी जो है मैं हम घर से आ चुके हैं, कम से कम दो तीन दिन हो गए हैं। तो घर से आके जब गांव से आते हैं ना, तो कहीं से भी आते हैं आप लोग, तो घर में सफाई करनी होती है, इतने सारे कपड़े होते हैं धोने के लिए और थकान जैसी लग जाती है। कुछ दिन, एक दो दिन थोड़ा सा आराम नहीं होता है, आराम तो नहीं होता है लेकिन चाहिए होता है आराम करना। लेकिन उस जब कहीं से आते हैं तो एक दो दिन बहुत सारा काम आ जाता है, कपड़े धोने होते हैं, सफाई करनी होती है, ये सब। ऐसा लगता है कि पहले हम ये सारे कपड़े धो ले, ये सारे सफाई कर ले, सारे ये डस्ट वगैरह निकाल ले, उसके बाद जो है हम आराम करेंगे। लेकिन ऐसा होता नहीं है क्योंकि आराम जो है औरतों के लिए हराम है। क्योंकि भाई हम सोचते हैं कि ये काम कर ले उसके बाद आराम कर ले, ये काम कर ले उसके बाद आराम कर ले, पर नहीं होता है, दिन भर काम ही काम होता है। तो चलिए फ्रेंड, ज़्यादा बातें ना करते हुए हम अभी dinner बनाते हैं। शाम का समय हो रहा है और dinner बनाते हैं। dinner में आ, मैं अभी बनाऊंगी दाल, सब्जी, रोटी और चावल। आ, वैसे तो देखिए रात को चावल बनते नहीं हैं, रात को जो है अधिकतर बनते हैं रोटी और सब्जी बनती है, सभी घर में यही होता होगा, है ना। और लेकिन जो है हम पहाड़ी है ना, जिस दिन दिन में ना खाए चावल तो उस दिन जो है रात को खाना जरूरी होता है, पता नहीं क्या होता है। और मुझे चावल थोड़ा पसंद भी है, वैसे कम ही खाती हूँ मैं, जैसे दिन में मिले ना मिले ज़रूरी नहीं है, लेकिन अगर भूख लग रही है तो मुझे लगता है कि थोड़ा सा चावल हो जाए तो थोड़ा ज़्यादा अच्छा लगता है। और बिल्कुल सिंपल खाना बनाती हूँ मैं, ऐसा नहीं बनाती हूँ मैं ज़्यादा मसालेदार, ज़्यादा तेल डाल के, मीडियम में तेल डालूंगी। और क्योंकि भाई पहले का ज़माना अलग था, पहले जब हम छोटे छोटे थे ना तो उस समय हम बहुत सारा तेल डालते थे। और जैसे कढ़ाई में जैसे हम पूरी बनाते थे तो कढ़ाई में बहुत सारा तेल डाल दिया हमने, उसमें तेल पूरी तल रहे हैं, फिर उसको उस वही तेल हम यूज़ कर रहे हैं बहुत दिनों तक, ऐसे चलता था। लेकिन अब ऐसा नहीं चलता है। अगर मैं अब मुझे पूरी भी बनानी होती तो मैं बस इतना सा तेल डालूंगी थोड़ा सा, और उसमें एक एक पूरी करके तलूंगी। फिर जब वो बिल्कुल ख़त्म हो जाता है, अगर थोड़ा सा रहता है तो वो तो बिल्कुल साफ करना होता है, लेकिन अगर थोड़ा सा बच जाता है एक सब्जी लायक या एक दाल लायक, तो उसमें हम दाल या सब्जी फ्राई कर लेते हैं और बस ख़त्म, है ना।
लेकिन अभी हमें पता चल गया है कि तेल और मसाले हमारे स्वास्थ्य के लिए ज़्यादा हानिकारक हैं, बस मीडियम साइज़ के। तो मैं जो है ज़्यादा तेल मसाले नहीं रखती हूँ, मैं सिंपल खाना जो है ज़्यादा पसंद करती हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं और किचन में जाते हैं।
तो यहाँ पर देखिए मैंने दाल को अच्छे से धो लिया है, उसके बाद जो है मैं गैस के ऊपर रख दूँगी और पहले फुल फ्लेम पे इसे पकाएँगे और बस दो मिनट तक, एक या दो मिनट तक पकने देंगे लो फ्लेम पर, क्योंकि ये अरहर चना की दाल है, एकदम से हो जाती है और तब तक जब दाल पक रही है तब तक जो है हम सब्ज़ी काट लेते हैं यहाँ पर। और मैंने बनाई है करेले की सब्ज़ी और यहाँ पर मैंने काट कर जो है तैयार कर ली है। तो भाई अब दाल भी बन चुकी है और जब तक दाल जो है उसमें प्रेशर ठंडा हो रहा है तब तक जो है हम सब्ज़ी तैयार कर लेते हैं। तो भाई किचन में जब रहना होता है तो ऐसे ही काम करना होता है। ऐसा नहीं कि आपकी दाल उबल रही है, सब्ज़ी पक रही है तो आप अलग जाकर बैठ जाओ। जब किचन में काम करना होता ना तो इस तरह से लगना होता है। एक दाल जब तक ठंडी हो रही है तब तक हमारी सब्ज़ी तैयार हो जाएगी, जब तक दाल उबल रही है तब तक हम सब्ज़ी काट लेंगे। और अब मैं जो है ये सब्ज़ी बनाकर यहाँ पर तैयार कर लूँगी और जब तक ये सब्ज़ी तैयार हो जाएगी तब तक मैं दाल के लिए मसाले वगैरह तैयार कर लूँगी, प्याज, टमाटर, लहसुन वगैरह इनको काट पीट कर जो है तैयार कर लूँगी। तो जो है इसमें फिर क्या होता है, समय की भी बचत हो जाती है और एक ही टाइम में हमारी ज़्यादा मेहनत लग जाती है। तो ऐसा नहीं कि भाई हमें एक या डेढ़ दो घंटे लगते हैं खाना बनाने पे। मेरा ये इस खाने बनाने में कम से कम आधा या पौन घंटा पौन घंटा हाँ पौन घंटा लग जाता है ऐसे खाने बनाने पर और एकदम बन जाता है। क्योंकि मैं ऐसे ही जब किचन में आती हूँ तो फटक से एक जैसे कुछ एक काम करना होता तो लगे हाथ दूसरा भी काम कर लेती हूँ ऐसे ही। तो भाई इसको हम ढक के रख लेंगे और मैंने जो है नॉर्मली जो है हमारे घर में जो मसाले वगैरह रहते हैं बस उसी को मैंने डाला है और ज़्यादा तेल मसाले नहीं डालती मैं। और यहाँ पर देखिए हमने दाल चेक कर रहे हैं हम और दाल भी बिल्कुल पककर तैयार है, एकदम बढ़िया। देखिए अरहर चना की दाल जो है उबल कर जो है तैयार हो चुकी है। और जब तक ये दाल जो है हमने देख ली कि भाई ये उबल चुकी है, अब हमारी जो है सब्ज़ी भी बन गई है इतनी देर में। और तब तक जो है हम यहाँ पर प्याज टमाटर काट लेते हैं दाल को तड़का मारने के लिए। और सब्ज़ी जो है आई थिंक होने वाली ही है बस। तो यहाँ पर जो है मैं प्याज और टमाटर को यहाँ पर काट के रख दूँगी।
पर देखिए सब्ज़ी भी बनकर तैयार हो गई है और मैंने बिल्कुल सिंपल ही सब्ज़ी बनाई है, ज़्यादा तेल मसाले नहीं रखे हैं। जब हमें किसी रोटी के साथ इसे खाना होता है तो हम ज़्यादा तेल मसाले में बनाते हैं क्योंकि हमें सिर्फ एक ही सब्ज़ी हमारे पास होती है तो रोटी से अच्छे से खाना होता है। लेकिन अभी मेरे जो है दाल बनाई हुई है हमने तो इसीलिए मैंने ये सिंपल ही रखी है क्योंकि दाल चावल और रोटी और सब्ज़ी मैंने बनाई है तो इसीलिए मैंने अभी जो है सब्ज़ी को मैंने सिंपल ही रखा है। तो इसको मैंने जो है कढ़ाई से निकाल लिया है और इसी कढ़ाई में हम जो है दाल के लिए तड़का लगाएंगे, ज़्यादा बर्तन भी नहीं करेंगे। और देखिए इसी कढ़ाई में मैंने जो थोड़ा सा तेल डाल दिया है, जीरा डाल दिया है और उसके बाद जो है हम आ, मैं थोड़ा सा कड़ी पत्ता भी डाल देती हूँ क्योंकि कड़ी पत्ता जो है दाल में बहुत अच्छा लगता है।
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
तो यहाँ पर दाल भी बनकर तैयार है और सब्ज़ी तो ऑलरेडी बन गई है, आटा भी मैंने गूंद के रख दिया है। और यहाँ पर जो चावल हैं ये हम घर से लाए थे और ये चावल देखिए मेरे दीदी ने दिए हैं और बहुत ही अच्छी खुशबू आती है इन गाँव के चावल में क्योंकि इनमें केमिकल फ्री होते हैं ये। जो शहरों में जो चावल होते हैं वो तो पॉलिश किए हुए रहते हैं, केमिकल वगैरह रहता है उनमें, लेकिन ये जो है केमिकल फ्री होती है, इनमें पॉलिश भी नहीं होती है और गाँव के अपने खेतों से चावल होते हैं ये। तो इनमें खुशबू इतनी अच्छी आती है कि आप जो है इन्हें ज़्यादा धोना भी नहीं पड़ता है और आप इसकी जो है खीर भी जो है बहुत टेस्टी बनती है इन चावलों की। तो मैंने थोड़ा सा यहाँ पे धो लिया है एक दो पानी से और उसके बाद जो है मैंने यहाँ पर रख दिया है जितना पानी
यहाँ पे देखिए मैंने चावल बना लिए हैं इस पर और इस पर मैंने दाल बना ली है और ये मैंने जो है करेले की सब्ज़ी बना ली है, अलग रखी हुई है मैंने। और अब जो है मैं रोटी बनाने जा रही हूँ तो रोटी बनाती हूँ चार पाँच, ज़्यादा नहीं। और उसके बाद जो है आ, खाना स्टार्ट करते हैं।
यहाँ पर लगभग जो है मेरा सारा खाना बनकर तैयार हो गया है। अब मैं रोटी बना रही हूँ, चार पाँच या पाँच छः रोटी बनाकर तैयार कर लूँगी और जो है गर्मा गर्म फिर सर्व करेंगे।
And we'll grow in number, fueled by.
बस खाना बन गया है और अब मैं सर्व कर रही हूँ खाना। तो यहाँ पर देखिए ये जो गांव से चावल आए थे कितने टेस्टी और इसकी खुशबू देखिए बहुत अच्छी खुशबू आती है, दूर दूर तक इसकी खुशबू जाती है। तो यहाँ पर जो है मैंने दाल रख दिया है, चावल हैं और करेले की सब्जी है और बस दो रोटी हैं। तो ये जो है मेरा डिनर बनकर तैयार हो गया है और मैंने सबको दे दिया है।
तो फ्रेंड जो है ये मेरा dinner बनकर तैयार है और अब जो है हम करते हैं dinner. ये मैंने लिए हैं चावल, ये है करेले की सब्ज़ी और ये है दो रोटी और ये है दाल। और जो ये चावल है इनकी खुशबू बहुत ज़बरदस्त आ रही है क्योंकि ये घर के चावल हैं, गांव के चावल हैं। तो यहाँ पर देखिए ये इनकी खुशबू देखिए और ये बिल्कुल मिलावट फ्री होते हैं, बहुत ही टेस्टी होते हैं चावल। अगर जब अगर जैसे खीर बनाते हैं तो तब ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। और तो चलिए फिर खाना स्टार्ट करते हैं। और मेरा ये dinner बनकर तैयार है और मैंने सबको दे दिया है और ये लास्ट जो है ये थाली मैं अपने लिए ले जा रही हूँ। तो फ्रेंड्स आप लोग भी खाइए।
तो फ्रेंड्स I hope आपको ये video पसंद आया होगा और प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कीजिए और video को शेयर भी कीजिए और video देखने के लिए आपका।